Jalal-ud-din Firuz Khilji, इन्होंने 1290 से 1296 तक दिल्ली पे हुकूमत की थी। ये khilji Dynasty के Founder थे। ये पहले ऐसे राजा थे जिन्होंने रिव्यू किया इंडिया टोटली इस्लामिक स्टेट नहीं हो सकती क्योंकि इंडिया के ज़्यादातर लोग हिंदू थे, इसलिए इन्होंने माइल्ड एंड जेनरस पॉलिसी चलाई। इन्हें रहम दिल जलालुद्दीन भी कहते हैं क्योंकि ये पीस को फॉलो करते थे। ये चाहते थे जो रूल है वो विदाउट वायलेंस करना चाहिए। इन्होंने alauddin khilji को अपॉइंट किया एज गवर्नर कारा और अवध का। alauddin khilji इनके सन इन लॉ थे। 1292 एडी में पहली बार मंगोल्स का इन्वेजन हुआ इन्हीं के टाइम पे। इस वक्त मंगोल आर्मी को अब्दुल्ला लीड कर रहे थे। ये हुलुगू के ग्रैंडसन थे। Jalal-ud-din Khilji को इन्हीं के सन इन लॉ alauddin khilji ने मारा और khilji Dynasty के दूसरे और सबसे ताकतवर Rular बने। वीडियो अच्छी लगे इसे लाइक एंड शेयर कीजिएगा। एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल Learn with Tricks को।